हेलो, कैसे हैं आप सभी? SBT सास बहू के तड़का में आप सभी का स्वागत है। तो छत्तीसगढ़ का फेमस करील बांस की सब्जी बनाना बताएंगे, जो छत्तीसगढ़ के लोग बड़े चाव से खाते हैं। तो बांस करील जो आजकल ही मिलता है सब्जी मार्केट में आसानी से। तो पूरी रेसिपी के लिए लास्ट तक हमारे वीडियो को ज़रूर देखिए। तो दो चम्मच तेल, करील को अच्छे से साफ धोकर उसके लिए कोचई है, भिंडी है, कोचई भिंडी और करील का मिक्स सब्जी है। तो ये कोचई है, उसको अच्छे तरीके से बारीक काट लिया गया है, जैसे कि करील है उसी तरह। और दो चम्मच तेल में बारी बारी सबको भुना जाएगा। तो पहले कोचई को भून लिए हैं, ये कोचई है। फिर भिंडी को अभी अच्छी तरीके से भून गया, मीडियम आंच में भूनना है और एक प्लेट में निकालते जाना है। तीनों को बारी बारी भून कर। बहुत सिंपल रेसिपी है, परंतु बहुत ही स्वादिष्ट होता है। ये देखिए, ये कोचई है जो भून चुका है। अब उसमें प्याज, लहसुन, ये करील है, ये करील भुना रहा है, इसको भी मीडियम आंच में करील को भून लेना है। ये देखिए, इस तरह से सुनहरा होने तक, ब्राउन होने तक। हमारे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब कीजिए। छत्तीसगढ़ के सभी प्रकार की सब्जी और व्यंजन के लिए आंच मीडियम करके ये भून चुका है। ये सब्जी को निकाल लेना है। कोचई, कोचई के बाद करील, ये भून चुका है ये दोनों। अब भिंडी को, भिंडी डालकर उसको भी मीडियम आंच में भून लेना है। तो ये कोचई भिंडी मिक्स है। अब ये हरी मिर्च है, पतला भी है और एक मोटी मिर्च भी है, हरी मिर्च की कटी हुई। अब पूरी क्या-क्या सब्जी में ज़रूरत है उसमें हल्दी, मिर्ची, नमक, मसाला सब पहले ही आपको हमने डाला है वीडियो में, ध्यान से देखिएगा। ये भिंडी है मीडियम आंच में, इसको भून लेना है। एक बार इस सब्जी को ज़रूर खाइए। ये कोचई है और करील है, ये भून चुका है। अब ये भिंडी है, तो छत्तीसगढ़ का फ़ेमस सब्ज़ी है बाँस करील की सब्ज़ी, जो बाज़ार में आसानी से मिल जाता है और जिन लोग खाते हैं, उनके लिए तो बहुत ही स्वादिष्ट है। तो ये स्पेशल हम छत्तीसगढ़ के लोगों के लिए ही इस सब्ज़ी को बनाए हैं, जो इसको पसंद करते हैं। ये भिंडी भी भून चुका है। तो तीनों को भून कर हल्के तेल में ब्राउन होने तक तीनों अच्छी तरीक़ा से भून चुका है। अब दो चम्मच तेल में बाकी मसाले को भून लेंगे। तो इसमें राई डालना है, हींग है ये थोड़ा सा, सरसों दाना राई का, लाल मिर्च भी डालना है, नमक स्वादानुसार डालना है। ये देखिए लहसुन, अदरक सबको एकदम मीडियम आंच में भून लेना है। और ये कड़ी पत्ता है। तो हमारे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब कीजिए। अब ये हरी हरी मिर्च के साथ ही ये लाल मिर्च भी है। हरी मिर्च तो पहले ही भिंडी के साथ भून लिए थे। तो अच्छे तरीके से सबको भून लेना। भी ये चार टमाटर है। तो पाँच छः भिंडी था और एक पाव के करीब करील, चार टमाटर और पाँच से छः कोचई था, उसको भी छील कर साफ धोकर उसी के तरह बारीक काट लिए थे। जिस तरह भिंडी और करील था वैसे ही कोचई को भी। अब इसको ढक दीजिए दो मिनट के लिए, ताकि टमाटर अच्छे तरीके से गल जाए। देखिए टमाटर बहुत ही टेस्टी सब्जी है और पौष्टिक भी है। ये नमक नमक डालने से तुरंत ही टमाटर गल जाएगा। तो चम्मच चलाते रहना है, मीडियम आंच में बनाना है सब्जी को। अब भिंडी, करील और कोचई ये सबको डाल दीजिए और सबको एक साथ अच्छी तरीके से चम्मच की सहायता से मिला लेना है।
दस मिनट भी नहीं लगता है पूरी सब्ज़ी बनने में। तो एक बार बनाकर ज़रूर खाइए। अगर आप करील खाते होंगे तो इस स्टाइल से बनाकर खाएँगे तो आपके करील का स्वाद और बढ़ जाएगा। हमारे छत्तीसगढ़ का फ़ेमस सब्ज़ी है करील, भिंडी और कोचई के साथ मिक्स सब्ज़ी, जिसमें टमाटर, हरी मिर्च, लाल मिर्च और तड़का भी देखिए, प्लेट में जो तेल था उसको भी हम अच्छे तरीके से कढ़ाई में डाल दिए हैं। वो मसाला भी था उसमें थोड़ा और पाँच मिनट के लिए ढक दीजिए। सब्ज़ी भाप में पक जाती है। देखिए कितना अच्छा दिख रहा है। तो ये बहुत ही स्वादिष्ट सब्ज़ी है। एक बार बनाकर ज़रूर खाइएगा। इसकी रेसिपी बहुत आसान है। और बस थोड़ी सी पानी डालना है, आधा कटोरी के करीब, ताकि सभी नमक मिर्ची एक साथ मिक्स हो जाए। नमक स्वादानुसार डालना है, नमक, हल्दी, मिर्च, आधा कटोरी के करीब पानी है। अब उसे ढक दीजिए। दो मिनट के अंदर में ही सब्ज़ी तैयार हो जाएगी। तो हमारे SBT सास बहू के तड़का को लाइक और सब्सक्राइब कीजिए, शेयर कीजिए। हमारे इंस्टाग्राम पेज को भी देखिए, फेसबुक पेज को भी देखिए, शॉर्ट वीडियो को देखिए। तो आप लोग देखते हैं, इसीलिए हम इतना वीडियो डालते हैं और न्यू रेसिपी भी बताते हैं, कम तेल मिर्च का भी सब्ज़ी बताते हैं और हमारे छत्तीसगढ़ के साथ ही हम न्यू रेसिपी बताते हैं। छत्तीसगढ़ का जो साग भाजी तो बताते ही हैं। देखिए ये सब्ज़ी बिल्कुल रेडी हो चुका है, तैयार हो गया है, गर्मा गर्म है। अब आप इसे बस गर्मा गर्म खाइए। तो हमारे चैनल को लास्ट तक देखें, उसके लिए आप सभी का धन्यवाद। तो एंजॉय कीजिए करील बांस की सब्जी मिक्स कोचई और thank you भिंडी के साथ।